हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीप्ति। मेरे YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे homemade air dry clay. Market में ये क्ले बहुत महंगी आती है, तो आज मैं आपको सिखा दूंगी घर पर ही आसान तरीके से Air Dry Clay कैसे बनाएंगे। एक मिक्सिंग बाउल में मैं एक कटोरी cornflour ले लूँगी। उससे आधी क्वांटिटी में हम pva glue मिला देंगे। उसमें एक चम्मच मैं हैंड एंड बॉडी लोशन और बेबी क्रीम मिक्स कर दूंगी। उसके बाद एक चम्मच oil ले लेंगे। कोई भी एडिबल oil जो हम घर में यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हैं। उसको प्रिजर्वेटिव बनाने के लिए यहाँ पर एक चम्मच मैं vinegar डाल दूँगी। vinegar डालने से आपकी क्ले लंबे समय तक चलेगी। अब इसमें मैं एक चम्मच वाइट acrelic colour डाल दूंगी। ऑप्शनल है, लेकिन cornflour ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, इसलिए मैं वाइट कलर डाल दूंगी। ये मैं नो कुकिंग मेथड से बना रही हूँ। इसको कुक करके भी बनाया जाता है। अब मैं अपने हाथों से ही इसको मिला दूंगी। जैसे हम आटा गूंथते हैं ना, बस उसी तरह इसको हमें नीड करते जाना है। ये प्रोसेस थोड़ा टाइम लेती है, लेकिन एंड रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है और सेटिस्फाइंग भी है। मुझे तो ये करने में बड़ा मज़ा आता है। जब तक इसका टेक्सचर स्मूथ नहीं हो जाता तब तक हमें नीड करना है। जैसे ब्रेड बनाते समय हमें ग्लूटन क्रिएट करना होता है, बस इसी तरह इसमें खींचाव आना चाहिए, तब तक नीड करते रहो। देखो, बातों ही बातों में मेरी क्ले ऑलमोस्ट रेडी है। कितने अच्छे से खींचती है। जब तक इस तरह से ना खींचे तब तक हमें नीड करते रहना है। अब इसको हम एक सिपलॉक बैग में पैक कर देंगे। अब हम इस क्ले को कलर कैसे करेंगे वो मैं दिखाती हूँ। मैंने इसमें से एक छोटा पार्ट निकाल लिया है, उसमें हम acrelic colour डाल देंगे। इसमें कोई भी कलर जो आपके पास पड़ा हो, food colour, water colour, acrylic colour, gel colour, कोई भी कलर, पाउडर कलर सब डाल सकते हैं। कलर मिक्स करके थोड़ा सा नीड कर लो, हमारी क्ले रेडी हो जाएगी।
छः घंटे के बाद इसको यूज़ में लाया जाता है। ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thank you so much.